कि अशुरों की खान पान ने को हमने अपना लिया अशुरों की ब्यवहार हम करने लगे हैं तो तुम मानुम कहां हो तुम मनुष्य नहीं हो तुम तो अशुरों हो जब तुम्हारा हर बस्त हर प्यवहार हर अशुरों वाली जब तुम्हारा है तो तुम मानव नहीं हो तुम दानव मनुष्य का धर्म तो कुछ लक्षण तो तुम्हारे अंदर हो तभी तो तुम्हें मनुष्य कहा जाएगा जब शारी लक्षण असुम वाली है दानव वाली है तो मानव हुए कहा था जिसको अंतह करण शुत्त हो जाए पवित्र हो जाए क्योंकि निर्मल मन जन सूम ही पावा अमोही कपट छल छित्र नम जिशका मन निर्मल है कवी राम्मन निर्मल भयाया जैसे गंगा निर्ड पाँचे पाँचे हरी फिरे कहत कभी ने कभी पाँचे पाँचे हरी फिरे कहत कभी ने कभी तो भगवान तो उशी के पीछे पीछे लोलते है जिसका मन अजिर्म पाबिद पाबिद पाब शुच्व लुप्लों कहते हैं अरे यह जो बच्चा है न यह भागवत रूप है क्यों को कि बच्चा का आंता है तर्म पलता है निल्मल होता शुक्त होता निल्पिकार होता किसी प्रकार का कोई पिकार नहीं हो कोई गंड़जे नहीं होता है कोई उसका अपना पराया नहीं होता है कोई सब्त्रु मित्र नहीं होता है ऐसी को है जैसे निल्मल पवित्र मनवाला पुरुष है तो जैसे निल्मल पवित्र मनवाले पुरुष के अंतह करन में शिब की प्राप्रापी हो जाए ऐसा आप कोई कथास नहीं हो तब शुम्त जी नहीं कहा प्रेशानुक जी आप धन धन मोशनी एक बात आप जह ध्यान देना अगर प्रश्न करता उत्तम प्रश्न करता है शुरुपा अगर उत्तम होता है तो भक्ता को भुपर आनत दाता है प्रश्च बग्ता भी सोस्ता है अपने अंता करण से सब कुछ निकाल करके इस सिद्धिर हो गुरू से अगर शिष्ट कोई उत्व प्रश्न करता है प्रश्ण करता तो पुरु चाहता कि सब कुछ पूरा प्रश्ण की है पुरुश्य है यतकारियं मियमानस्य सर्वता तो उस्य में भगवान शुकदेव लागवान शुकदेव ने राजा परिच्छी कहें बरियान के प्रश्ण कृतो लोग पहितम अंद्रिपा आत्म डितर शम्मत होता हुंशा हुआ हिराने तुझ स्रेक्ट प्रश्ण किया है लोग पहितम अंद्रिपा के लोग अंद्रिफ़ कृत्शी ने कहां आपके अंता करने जहे परमपवित्र उत्तम शास्त उत्तम कथास्तरवन करने की जुलालसा जाक्रित इसे देख करके ने शौनुक जी मैं आपको भाद, ज्यान और वैराद के से परिपर्ण अमरित में और दिव्य शास्त जिसका नाव शीव पुरान है जीश शीव पुरान का परण भागवान शीव ने श्वयम दिये अर जीव कथा मैंने अपने गुर्देव प्यास जी जीश शीव पुरान की कथा मैं आपको स्रवण करा रहा हूँ इसलिए शाव धान तयास शुरूं जीश पुरान को बड़े आदर पुर्वक मेरे भिर्देव ने रसना है जो कलिकाल ने मनुष्यों के कल्यार का उभार का हित का परमशाधन परमपवित्रे उत्तम शास्त्रे प्रत्री पर जीवों के कल्यार के लिए भागवान शीव की प्राप्ति के लिए कहते हैं जैसी भागवान शीव बिशाल है ऐसे ही इसे भी बिशाल सुर्ण जीशे परहना शुनना शर्वशाधन है जो शमस कामनाओं के पूर्ति करता है अमनो वान्चित फल को देने वाला है और आधि व्याधियों को निवित करता है उसे इसे मैं ने सोनना जी आपको में श्रवशाधन पराओ जो जो शिव लोग के प्राप्रा कराता है और भगवान शिव के शम्मी को पहुँचा शौनकादी रिश्यो ने कहा महराज एक बात आप करपा करके ये मुझे बताओ कि इसको स्रवान करेकरी काउं साजी शमस्तपा पहुशिंगे बताओ शौत जी रिखा है शौनकादी इसी विश्यो में किरातों के नगर में देवराज नाम का एक ब्रामन राता था वह ज्यान में दुरुवत गरीब रस बेचने वाला वैटिक धर्मसे देखें जन्म तो ब्रामन कुल में हो गया लेकिन नहाना न धोना न भूजा न पान केवल कुल में जन्म लेने से कोई ब्रामन नहीं होता भाई जन्मना जायते शुक्र हमारा कर्म है हमको ब्रामन या छत्री या वैश या शुक्र बना ब्रामन अगर अपने कर्म को धर्म को छोड़ दिया है अब कहीं हो मेलेट्री में है और उसका अपना धर्म कर्म सब चूट गया तो उसे ब्रामन में कहेंगे क्या कहेंगे ब्रामन हान शत्री ब्रामन का कर्म है प्रिकार शंद्य पाशन गायत्री जब अगनी हो हो अगर यह हम नहीं करते तो ब्रामन का लाने के अधिकारी नहीं है अगर ब्रामन वैश्य का वने का काम शुरू कर दिया तो उसे ब्रामन वैश्य करेंगे ब्रामन नहीं कि नाम तो देवराज है देवराज का मतलब इंद्र जो देवताओं का राजा है वहीं देवराज लेकिन करम न पूजया न पाठ सुवेश्य लिटा अधि भगवान ने तुम इतना परिया जीवन दिये हैं इतना परियाँ शरूप दिया है ना परियाँ शरीर दिया मनुश्य का कुछ करने के लिए करने का मतलब केबल मोट कमाने के लिए नहीं केबल गोल्ड लटकाने के लिए नहीं केबल मन समान के लिए जीने के लिए नहीं कब हुखबर परुना नर्देही देतेगी सभी नुहीं तुसरी भगवान ने तुक्रपा करके तुम्हे मनुश्य का जीवन दे दिया अच्छे पुल में अच्छे परिवार में जन्म दे दिया नशुवे दे उठना न अश्नान करना एक बाद ध्यान देना हर जीव को मनुश्य को प्रात हकाल शुरी उदय से पहले जगजाना चाहिए शास्त्र कहता है कि जो वेक्षी शुरी उदय के पस्चात जगता है उसका कभी भी उदर पेट ठीक नहीं रहता है क्योंकि भगवान शुरी जल पर शूखते आई शिर होता है तात हकाल शुरी उदय से पहले उठों शुरी उदय से पहले अश्णान करो शास्त्र में चार अश्णान बनाया बताया देवश्णान मंगलश्णान देवश्णान मानवश्णान और दानवश्णान प्रात हकाली चार से पाच के बीच में जो करते हैं इद्धे वश्णान पाच से छे के बीच में जो करते हैं मानवश्णान और शुरी उदय के बात जो करते हैं इस प्राता काल ब्रम्ह महुर्त में अश्णूट करके अश्णान करो शब से पहले कराद ग्रेव शते लक्ष भी करम अध्य सर्श्वती करम देच वोविंद प्रभात करता कि अपने हातों को रिखाओं को देखती हुए भगवान का श्मरन को हाथ के अंदर लक्ष्मी भी है सरश्वती गोहंद भी इसका ध्यान तरिक्रस प्राणाम करो फिर प्रिपुली माता को प्राणाम करो शमुत्र वशने दे यह प्रिपुली माता को प्राणाम करने का मतलम क्या है यह प्रिपुली भगवान नारायन की पत्म भूदे में दो पत्रिया एक भूदेवी और एक स्री देवी स्री देवी यह फिल्मी वाली नहीं स्री कहते हैं लक्ष्मी आप दामोगर कुंड के लिए जाओगे तो भगवान दामोगर के पुरुन भगल में एक भूदेवी एक तरफ और एक तरफ स्री देवी नामोगर कुंड जाओगे यह भागवान नाराएं पत्री हैं और हमारे मां क्योंकि नाराएं पिता हैं इसको यमश्कार हैं मा मैं कर्म करने के लिए इस शंशार में अब तत्पर हो रहा हूँ आपके गोड में मैं अपने पैर को रख करके कर्म करने के लिए जा रहा हूँ हमसे कोई अपराद हो कि विश्मीत पत्नी नमस्तुप्रम पादस्पर सच्छम स्वच्छव कोई दोश्वन जाए तो आप मुझे जमा करते पर भगबाद यजन करो पूजन करो इसके बाद भगबत पूजन करने के बाद फिर अपने शांसारी कर्मों में लगो जो भगबाद ने तुम्हें कर्म यह नहीं सुवेरे उटे चार बिस्किट खाई एक कप चाय पिया ख़वार परे टीवी देखे बारवजे नहाया दोया खाया पिया और दुकान नोट कमाने के लिए माया के चकर में पच गया तोकि यह जीवन बार बार मिलने वाला नहीं है इस शरीव बार बार तुम्हें नहीं देखाई सिब का देखान को सिब का खूजन करो शिब तक तक आश मना को यह जो देवराज था ना पूजा ना पाथ ना कोई बाथ वेश्वर्ती में प्रवित्त होता चलाएगा अब धन कमाना अब धन कैसे ही मिले दूसरे के मार करके दूसरे के चिन करके हमें तो कमाना है देवराज का यह काम ताप राजी राजी ने तो गहर राजी लोगों को देवपूँ बनाना और उसे धन हरा, मालना धन शीन है, कभी भी पाँच पैसा है, उसने धर्म के काम में धर्म को भूल गए, मेरे भाई धन की शार खत्वा इसी में है, कि धर्म के काम में धन धर्म को भूल गए, लेकिन देवराज ने कभी भी शत कर्म में पाँच पैसा नहीं लगा रहा, बैस उसका काम था, दोसरे शिद्धन हरन करना, मारे पिछ करके, सुरा सुंगली का स्वेवन करना, आचार प्रेश्ट, एक लोई, डैवी योग दूसे, ओ, घूमते घूमते, जोशी प्रयाग राज पहाँचे, इस जूशी का नाम था पहले प्रतिष्ठान पूर, उहाँ पहुंच गया, उसने एक सिवाले दे था, जहाँ शाधूश्चन एककत्रित हुए थे, और वो वही पर उस सिवाले में ढूब दूब दूब, दू-चार दिन रुका, दू-चार दिन रुकने के बार, उसको इतनी जूर की जुर आया, अब वो कहीं जाने सकता, कहीं आने सकता, तो जुर के एरा से प्यतित हुआ करके वहीं पर आने, और वहाँ एक ब्राम्राहन सिव पुराने की कथा सुना रहे हैं, अब मन तो है ने, अब कोई उसका उदे से भी नहीं था, कथा सुनने था, ओ तो भूमते भूमते आया था वहां रुका उसको जुर हो गया तकलीप हो गई, तो परा रहा अब परे परे वहां पर कथा चल रही थी पुकान में पर रहा था, ध्यान देना, अगनी को चाहे जान करके पको वह तो भी जलाएगा, और अगनी में अगनी में हाँच चला जा तो भी जल जाएगा, भाव तुदाव अनक आलस, चाहे मन से सुनो, और चाहे बे मन से सुनो, उसका जो कथा का काम है वो तो काम अपना करेगा, तो देवराज का कोई भी इच्छाद हो भी नहीं, स्रवन करने का और इसलिए गया भी नहीं था, तो गया था, जो रहा गई पूरा हो गया सरीर में तो परा रहा खान में, सिव पुरान की कथा परते रहे रहे, कोई मन नहीं, कोई उद्देश कथा स्रवन करने का नहीं, अब परे परे सुन रहा है तो एकमा सबाल, देवराज स्वस्थ हुआ, और स्वस्थ होने के बार, फिर उसको, क्योंकि भोड़ी बहुत स्वस्थ हुआ उसके वाद, फिर उसको जोरने पड़े, और उसी देवाले में उसके मृत्व हुआ, यह मुद्ध आकर के खरे हो, क्योंकि कर्म प्रद्धान विश्व करिगा है, जैसा आपका कर्म होगा, अच्छा कर्म होगा, तो शिव के भूत आएंगे, बुरा कर्म होगा, यह मुद्ध आएंगे, अब देवराज के तो शुरू से कर्म अच्छे थे नहीं, यही दाव उसको लूठना, उसको तीठना, उसको मारना, सुराशंद्री का सेवन करना, अभी भजन नहीं बूझाने कुछ नहीं, तो अंत्म समय में यह मुद्ध उसको लेने के लिए, अब यह मुद्ध इधर लेने के लिए आए, और इधर भागवान इस्व के पारशद भी लेने के लिए आए, अब यह मदूत कहे के मेरा अधिकार है, और भागवान सिर्के पारशद कहे मेरा अधिकार है, अब दोनों में आपस में लराई होए, इस बात को सुनकर के धरमराज आए, क्योंकि जोड़ जोड़ से आवाज हो रही थी, तो आवाज को सुनकर के धरमराज आए, क्या बात क्यों लर रहे हैं? मैं इस देवराज को लेने के लिए आया हूँ, इसने जीवन भर पाप की है, इसलिए मेरा अधिकार इस पर है, और मैं ले जा रहा हूँ, तो ये शिवगन, विरोध कर रहे हैं, ये कारे मेरा अधिकार, धरमराज ने घब लिया, चाहे इसने जीवन भर पाप की है, लेकिन अंतिम च्छन में, इसने सिव पुरान की कथा स्रवन करने की कारण इसके जितने पाप थे, सब पाप शमप हो गए, अब ये पापी नहीं रहा, ये शिव भख हो गया है, इसलिए इस पर अधिकार अब तुम्हारा नहीं है, ये शिव गणों की है, देवराज को बीमान में बैठा करके, दिव शरीर प्राप करने के बाद बीमान में बैठ करके, देवराज कैलास के भगवान श्रिवतां दर्शन किया और भगवान श्रिवत के दर्शन करने के बाद, देवराज श्रिव में बैठ को बैठा करने के अवशर प्राप्त हुए, आपकी क्रपाशे यह कथा स्रवन करने के अवशर प्राप्त हुए, यह तो नहीं नहीं समझे हुए, कि यह श्रिव पुराण को श्रिवन करके देवराज भगवान श्रिव लोग को प्राप्त किया भगवान श्रिव को प्राप्त किया, क्या और किसी पाप्त का पत्तों का भी उद्धार उद्धा है इस कथा को स्रवन करके, आप करपा करके मुझे बताने की करपा करें, शूत जी ने कहा, आप इस कथा को स्रवन करों जो गूपनिय कथा, उस गूपनिय कथा को मैं आपके शामने बरण करता हूँ, तो कि आप शिव के परमभक्त है, सिरश्ट है, वेद में ताओं में सिरश्ट है, एट शमुद्र के निकटवर्थिक प्रदेश में वाश्कल नाम का गाम था, महापापी लोग रहता है, उस गाओं में जितने भी लोग थे, सभी तुष्ट सुमाबते हैं, कोई भी वेक्ती धर्म का आचरन नहीं करता था, हर लोग, हर वेक्ती पाप के ही आचरन नहीं करता, दूसरी पिशाय भोगों में ही निरंगतर लगे लगे लगे, उनका यही काम लुका देते हैं, अरे क्या पुजा पाथ करना जीवन मिला है, भोग भोगने के लिए भोग भोग, भोगने के लिए जीवन नहीं मिला है, एक बार किशी ने विशे से कहा मैं तुम्हे भोगता हूँ, विशे ने कहा तु क्या मुझे भोगेगा, भै अम्या भोगता मैं नहीं भोगता हूँ, तू क्या मुझे भूगे मैं तो जीवन के भोगने के लिए नहीं है बार बार सिब पुरान में इस बात को कहा देवन खाना पीना, मोज मस्ती करना, विशय का भूग करना और देवता और अभाद्विकों पर विश्वाश नहीं करना उश्गाओं के हर विक्ती का कुटिल विक्ती यहीं सोब और यहीं करना बस और कोई काम न शतकर्म का का न धर्म का का उसी काओं में बिन्दुक नाम का एक भ्राम्धन गाता जिसकी पत्मी थी चंचुला बिन्दुक का का नहीं था खाना पीना और विश्वागमन करना बस और कोई काम न था चंचुला शुंदरी थी नवयोगना थी काम से क्रेश्ट होने के बावजूद भी आपने उपर नियंतरन करके रखते लेगे ने मन को नियंतरित करते करते मेरे भाई वहन एक बाद ध्यान देना पहली बाद तो मन के उपर कोई भरोशा नहीं करना मन कब फुशल जाए इसका कोई भरोशा कासी में एक शंतर है बड़े परित प्रशा प्रात हकाल उनका नियम था चार वजे उठ करके और गंगाश नान करना विश्वनात का दर्शन करना यह उनके जीवन का नियम था एक बात आप दिहान देना हमारी जीवन में एक नियम अब शुक्रा चाहिए जिसके जीवन में नियम नहीं सही हम नहीं उसका जीवन जीवन नहीं है जो मन में आया कर लिया जो मन जहां मन में आया चल लिया एक कोई जीवन जीवन है हमारी जीवन है नियम जब शुक्रा चाहिए कोई भी एक नियम हमें मन दे जाना है तो जाना भगवान के पूजा करने है तो करने है ये नहीं जो कि चार दिन किया दो दिन छोड़ दी छो फिर चार दिन की फिर दो दिन छोड़ दी तो भगवान को तो रखते हैं लेकिन कभी करते हैं अरे भाई आज को नहीं सेवा कर लो बसोगे चाहे कुछ भी हो हमारा एक नियम अले हमारे जीवन में ये नियम तूतने नौपाई ये नियम छूतने नौपाई तो जिसके जीवन में एक सही अमने है एक नियम नहीं है कुछ तो शंद जी का एक नियम अथा रुज गुंगा शुनान करना विश्वनात का दर्शन करना भी जल जरहाने के पश्चाच विश्वनात को फिर कुई काम का तो जब वो गंगा अश्नान करके आते थे ना तो रोज एक विश्या उनको मिलते थे वो गंगा अश्नान करके विश्वनात जी के लिए सिद्धी चरते उपर चरते थे और विश्या उपर से गंगा अश्नान करने के लिए आते अर रोज टकराती विश्या उश्यंत से अर रोज पूछती माराज कच्चाया पक्का श्वामे जी कोई भी जवाब आते थे रोज का नियम थे विश्या का मिलना और विश्या का यही प्रश्या लेकिन स्वामे जी कभी उत्तर नहीं देखाई देखे पास चुच्चाप वो बोलती वो शुनते हुए उपर चर जाते अपना जा करके विश्युना जीक का फुजा पाठ करके विश्यक करके फिर अपने आस्त्रम में आ दीरे दीरे ऐसे इस समय बेती तो होता गया जब श्यंत का अंतिम चान हुआ मृत्व का ओ श्यंत्रम अपने सिस्यु से कहा कि भीया इस बेश्या को भुणा के लिया शिश्यों निकारी राम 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 गुरु जी की बुद्धी ब्रश्टों गया अरे अंतिम समय में भगवान का दर्सन नहीं कोई बात नहीं यह कहते कि भीया विश्वनात जी की तस्वीर रख दो या गोपाल जी का तस्वीर रख दो दर्सन करा दो यह सब कुछ नहीं और कहरे की बेश्या का जीवन भर शादू बेश्या का लेकर के और विश्वनात के दर्सन करते रहे गंगाश्नान करते रहे अब आज अंतिर छण आया है तो क्या बुद्धी ब्रष्ट हो गया गुरुजी का कि कहरे कि विश्या को बुला कर ले आओ लेकिन अब गुरुजी का आदे सथा तो क्या करें गई बुला कर के लाए विश्या सामने कहरी शंत ने कहा बेटी तु मुझे से रोज पूछती थी कि महराज कच्चा या पक्चा मैं गंगा अश्नान करके विश्यानात जी जब जाता था तो तु मुझे से रोज पूछती थी और मैं तुम्हारे प्रश्न का उद्दर नहीं देखाता क्यों नहीं देखाता था क्योंकि आज तक मुझे अपने मन के उपर भरोशा नहीं था कि कब ये दिख जाए ये मनीरा कब धोखा दे जाए इसका कोई भरोशा नहीं था मुझे मन के उपर लेकिन आज मुझे अपने मन के उपर भरोशा है इसलिए मैं तुम्हें का रहा हूँ पक्का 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 इसलिए या एक तो जवान दूसरा मन का कोई भरोशा नहीं था मन के बहुती रंग है छाण छाण बदले सोई एक रंग में जो रहे ऐसा बुर्णा कोई तो मन का कोई भरोशा नहीं मनीरा कब गड़ा में डाल दे वह भरोशा नहीं है तो एक तो योवना अवस्था चंचुला का भूसरा काम का बेव पहर किसल करिए एक जार से आँख लर गया अब तो उस परपुरुश के शार चुप चुप अपने पती बिंदु के सी ज्ञान देना, एक बार धर लगता है, किसी दिश्कर्म को करने के, पाप को करने के, अब वही एक बार का डर अगर छूट गया, कि पैर फिसल गया, गिर गया, कोई देख न ले, किसी को पता ना लगा जाता, गिर गया, चंचुड़ा, पहले भै भीट रही, लेकिन धीरे धीरे, करके ओ, परपुरुष के साथ, अपना शंबन बचुड़ा, एक रोज भिंदु बने, चंचुड़ा को परपुरुष के साथ देखे लिए, और देखते ही, उसको क्रोध आ गया, और खो मारा पीटा, खो मारा पीटा, अर उसे कहने लगा, पुल्टा, नेरे पीछे ये पुल्खिला दिया, चंचुड़ा ने कहा, आप किसे कह रहे हैं, आप पहले अपनी तरफ को देखे हैं, मेरे भाई भाई, हमारे मुह में अपने मुख के उपर लगी हूई कालिख किसी को दिखाई नहीं देता, शामने वाले की कालिख अबस दिखाई देती हैं, आप जो चंचुड़ा ने कहा, आप जो मुझे कह रहे हैं, बहले अपने तरफ को देखो, भड़ी जवानी में आपने मुझे त्याक दिया, मैं अपनी पर काम के आवेद को कितनी नियंकर करती रही, लेकिन क्या करूँ मेरा पैर फिसल गया, अगर आप आज सही होते हैं, तो हमारा पैर ने फिसल गया, आपने गलत रास्ता को अपना लिया, तो मैं क्या करूँ, मेरी तो मेरी भी भरी हुई जवानी की काम के लेग ने मुझे घर्शित कर लिया, और मैं भी बहत, आप अपने आपको सुधार लो, मैं अपने आपको सुधार लो, आप गलत रास्ते को छोड़ दो, मैं अपने गलत रास्ते को छोड़ दो, बिंदुग ने कहा, ठीक है, तू जिस रास्ते पे चल रही है, लेकिन जिस जार के शाथ तुमने यारी की हैं, उबरा धनवान हैं, उसे धन लेती रहो और मुझे देती रहो, क्योंकि मुझे आवश्यक्ता होती है विश्या को देती हैं, अब दोनों स्वतंत्र हो गए, ओभी चारप कुरुष के साथ लगे रही पर कुरुष के साथ लगे रही, बिंडु भी विश्याओं के साथ लगा रहा, धीरी धीरी शमय बेती रहा, और एको बिंडु की मृतु हो, अब पती के मर जाने के बाद अब को कोई कहने वाला भी नहीं है, धीरी धीरी शमय बेती तो होता गया, उस जार के साथ चंचला बिशे भूब करती रही, जवानी धली तो की एक बात ध्हान देना, यह जवानी निमनिरंतर रहने वाली नहीं है, एक रोज एक माता दरपन में देखकर के मुख को रो रही, बच्चों ने पूछा मा क्यों रो रही, क्या कश्ट है क्या पीरा है, उस ने कहा, मैं रो इसलिए रही हूँ, मेरे शरीर में कोई पीरा नहीं, कोई किसी ने कुछ कहा नहीं है, लेकिन मैं रो इसलिए रही हूँ, कि पहले वो थी जो मैं गली से निकलती थी, तो युबक मेरे रूप को देख करके मचल जाते थे, आज वही मैं हूँ, कि कोई मेरे तरफ देखता था। तो ये जवाने येंतर रहने वाला है। कर दो ये जवाने वाला है।